ब्रह्म तत्व। एक महात्मा के पास तीन मित्र गुरु दीक्षा लेने गए। तीनों ने बड़े भक्ति भाव से प्रणाम करके अपनी जिज्ञासा प्रकट की। महात्मा ने उनको शिष्य बनाने से पूर्व पात्रता की परीक्षा कर लेने के मंतव्य से पूछा, बताओ कान और आंख में कितना अंतर है? एक ने उत्तर दिया, केवल पांच अंगुल का भगवान। महात्मा ने उसे एक ओर खड़ा करके दूसरे से उत्तर के लिए कहा। दूसरे ने उत्तर दिया, महाराज, आंख देखती है और कान सुनते हैं, इसलिए किसी बात की प्रामाणिकता के विषय में आंख का महत्व अधिक है। महात्मा ने उसको भी एक ओर खड़ा करके तीसरे से उत्तर देने के लिए कहा। तीसरे ने निवेदन किया, भगवान, कान का महत्व आंख से अधिक है। आंख केवल लौकिक एवं दृश्यमान जगत को ही देख पाती है, किंतु कान को पारलौकिक एवं पारमार्थिक विषय का पान करने का सौभाग्य प्राप्त है। महात्मा ने तीसरे को अपने पास रोक लिया। पहले दोनों को कर्म एवं उपासना का उपदेश देकर अपनी विचारणा शक्ति को बढ़ाने के लिए विदा कर दिया, क्योंकि उनके सोचने की सीमा ब्रह्म तत्व की परिधि में अभी प्रवेश कर सकने योग्य न थी। Akhand Jyoti, जून 1999। तात्पर्य। एक बार एक भक्त ने गुरु नानक से पूछा, आप कहते हैं कि सब पैसे वाले एक से नहीं होते, इसका क्या तात्पर्य है? नानक बोले, उत्तम लोग वे हैं जो उपार्जन को सत्प्रयोजनों के निमित्त खर्च कर देते हैं। मध्यम श्रेणी के व्यक्ति वे हैं जो कमाते हैं, जमा करते हैं, पर सदुपयोग करना भी जानते हैं। तीसरी श्रेणी उनकी है जो कमाते नहीं, कहीं से पा जाते हैं और उड़ा जाते हैं। ऐसे लोग संसार में पतन का कारण बनते हैं। Akhand Jyoti, फरवरी सन 2000। शब्द। स्वामी विवेकानंद एक सत्संग में भगवान के नाम की महत्ता बता रहे थे। एक व्यक्ति ने कहा, शब्दों में क्या रखा है, उन्हें रटने से क्या लाभ? विवेकानंद ने उत्तर में उन्हें अपशब्द कहे, मूर्ख, जाहिल आदि कहा। इस पर वह व्यक्ति आग बबूला हो गया और भन्नाते हुए कहा, आप सन्यासी के मुंह से ऐसे शब्द शोभा नहीं देते, उन्हें सुनकर मुझे बहुत चोट लगी है। स्वामी जी ने हंसते हुए कहा, भाई वे तो शब्द मात्र थे, शब्दों में क्या रखा है, मैंने कोई पत्थर तो नहीं मारा।
सुनने वालों तक का समाधान हो गया। शब्द जब किसी को क्रोध उत्पन्न कर सकते हैं तो जिसके लिए प्रिय शब्द भावपूर्वक कहे जाएंगे उसका अनुग्रह वे क्यों न आकर्षित करेंगे। Akhand Jyoti, नवंबर 1999। लोक मंगल। एक बार महामना पंडित मदन मोहन मालवीय जी के पास एक धनी सेठ आए। उनके बारे में प्रसिद्ध था कि वे अपना धन भिखारियों में बांट सकते हैं। पुण्यार्जन की दृष्टि से चींटियों को दाना खिलाने के लिए कर्मचारियों को ढेरों की संख्या में लगा सकते हैं, पर लोक मंगल के लिए उन्होंने न कभी कुछ खर्च किया है न करेंगे। आए तो थे वे अपनी बच्ची के विवाह हेतु सम्मिलित होने का आमंत्रण देने, परंतु उल्टे मालवीय जी से सशर्त जुड़कर चले आए। मालवीय जी उन दिनों काशी हिंदू विश्वविद्यालय का निर्माण करवा रहे थे। संयोग से जिस लड़के से उनकी लड़की का विवाह था वह उनका विद्यार्थी भी था। उन्होंने कहा, आप विवाह में जो राशि खर्च कर रहे हैं, मैंने सुना है वह लाखों में है। उसके बदले आप लड़के के नाम कुछ राशि जमा कर दें, वह उसे स्वावलंबी बनने दें। वह मेहनती है, अपना संसार खुद बना लेगा। पर जो राशि आप उस प्रदर्शन में खर्च करेंगे उससे तो किसी का लाभ न होगा। आपकी कन्या के लिए विवाह उपरांत कष्ट का कारण अवश्य बन सकता है। इस राशि को आप हमें दे दें ताकि हिंदू विश्वविद्यालय का बाकी काम पूरा हो सके। लड़के का गुरु होने के नाते मैं यह दक्षिणा लोक मंगल के लिए आपसे मांग रहा हूँ। उनका कहना भर था और सेठ का बदलना। न केवल आदर्श विवाह उन्होंने किया, कई भवन विश्वविद्यालय के लिए बनवा भी दिए। धन का ऐसा सुनियोजन ही जनमानस में श्रद्धा के रूप में फलित होता है। Akhand Jyoti, अक्टूबर 1999। दक्षिणा। कथावाचक गरीब ब्राह्मण पद्मनाभ कथाएं बांचकर ही अपना निर्वाह करते थे। इस प्रकार जीविकोपार्जन के साथ साथ सद्ज्ञान प्रचार का पुण्य प्रयोजन भी पूरा हो रहा था। धर्म ग्रंथ का अध्ययन करते हुए उन्होंने एक स्थान पर पढ़ा, ज्ञान दान का प्रतिफल धन के रूप में ग्रहण नहीं करना चाहिए। उन्हें बड़ा दुख हुआ कि अब तक वे इस नियम की अवहेलना ही करते रहे। धर्म प्रचार के लिए जब वे कथाएं किया करते थे तो लोग जो दक्षिणा दी जाते थे उसी से वे अपना गुजारा चलाते थे। अब तक जो भूल हो गई अब न होने दूंगा। इस संकल्प के साथ उन्होंने जंगल में लकड़ी काटकर अपना गुजारा चलाना आरंभ कर दिया। दान दक्षिणा में लोग पैसा तो चढ़ाते ही थे, उस धन का उपयोग वे गुरुकुल, पुस्तकालय तथा अन्य जनोपयोगी कार्यों में करने लगे। Akhand Jyoti, मई 1999।
सौंदर्य। मैंने पूछा, मैं किसे प्यार करूं? तो अंतरतम से एक आवाज आई, उन्हें जिन्हें लोग दलित समझते हैं, जो निंदा और भर्त्सना के पात्र हो चुके हैं, उनके मित्र बनकर उन्हें ध्यान और प्रकाश दो। तुम्हारा गौरव इसमें नहीं कि तुम्हें संसार में बहुत से लोग प्यार करते हैं, वरन तुम संसार को प्यार करके स्वयं गौरवान्वित हो। मैंने कहा, लोग कहते हैं कि जो त्वचा, वर्ण और शरीर से सुंदर नहीं है, उन्हें देखने से सुख और शांति नहीं मिलती। मेरी प्यारी आस्था ने कहा, तुम असुंदर के माध्यम से उस शाश्वत सौंदर्य की खोज करो जो त्वचा, वर्ण और शरीर के धुंधले बादलों में आकाश की नीलिमा के सदृश प्रच्छन्न शांति लिए बैठा है। जब बाह्य आवरणों का धुंधला बादल छंट जाएगा तो सौंदर्य के अतिरिक्त कुछ रह ही न जाएगा। मैंने कहा, संसार कोलाहल से परिपूर्ण है, सर्वत्र करुण और कठोर क्रंदन गूंजते हैं, तुम बताओ मैं सुनूंगा क्या? अविचल और उसी शांत भाव से मेरे हृदय में शीतलता जगाती हुई आत्मा की एक और स्वर झंकृति सुनाई दी। वत्स, उन शब्दों को सुना करो जिनका उच्चारण न जिह्वा करती है, न होंठ करते हैं और न ही कंठ। निविड़ अंतराल से जो मौन प्रेरणाएं और परागान प्रस्फुटित होता रहता है, उसे सुनकर तेरा मानव जीवन धन्य हो जाएगा। तब से मैं किसी भी वर्ण, त्वचा और शरीर वाले दीन दुखी को प्यार करने में लगा हूँ। तब से मैं हृदय गुहा में आसीत सौंदर्य के ध्यान में निमग्न हूँ। तभी से मौन की शरण होकर उस स्तोत्र को सुनकर आनंद पूरित हो रहा हूँ, जिसे युगों से नभोमंडल का कोई सदृश्य गायक गाता और प्राणियों का मन बहलाता रहता है। Akhand Jyoti, जून उन्नीस सौ निन्यानवे।
हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें।